हेलो Dosto Aaj ke es video में हम लोग सीखेंगे कि जो mdh के फार्मूला पर प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न है, 10 आदमी 2 दिन काम करके 4 खिलौना बनाते हैं, तो 8 आदमी 5 दिन काम करके कितने खिलौना बनाएंगे। देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। देखिए इस प्रश्न को हल करने के लिए आपको एक फार्मूला को याद रखना है, वह फार्मूला है mdh। देखिए एम का मतलब होता है मैन, डे का मतलब होता है दिन, एच का मतलब होता है आवर। यहाँ पर देखिए प्रश्न में 10 आदमी है, तो देखिए हम लोग सबसे पहले मैन के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे 10 को। यहाँ पर देखिए है 2 दिन काम करके, तो देखिए गुना में लिखेंगे दिन के जगह पर यहाँ पर 2 को। यहाँ पर देखिए फिर से है 4 खिलौना बनाते हैं। यहाँ पर देखिए फार्मूला में खिलौना को ऊपर नहीं लिखना है। अगर देखिए कोई आदमी या फिर दिन है या फिर देखिए घंटा के रूप में समय है, उसको बट्टा के ऊपर लिखेंगे। इसके अलावा अगर खिलौना रहेगा तो उसको बट्टा के नीचे लिखेंगे। यहाँ पर देखिए प्रश्न था 2 दिन काम करके 4 खिलौना बनाते हैं। देखिए खिलौना को लिखेंगे बट्टा के नीचे। अब देखिए यहाँ पर फिर से है तो 8 आदमी, देखिए फिर से आदमी आ गया, तो इसको लिखेंगे बराबर के उस पार। यहाँ पर देखिए मैन के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे 8 को। इसके बाद देखिए यहाँ पर है 5 दिन काम करके, तो देखिए हम लोग दिन के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे 5 को। यहाँ पर देखिए प्रश्न है कितने खिलौना बनाएंगे। देखिए खिलौना का जो स्थान होता है वह होता है नीचे। यहाँ वाला संख्या को ज्ञात करना है। यहाँ पर देखिए हम लोग एक्स या फिर वाई में से कुछ भी मान सकते हैं। अब देखिए इसको हल करने के लिए यहाँ पर जो संख्या आपस में कटेगा इसको हम लोग आपस में काटेंगे। 2 से 4 को काटे, यह कटेगा 2 बार में। 2 से 10 को काटे, यह कटेगा 5 बार में। यानी देखिए यहाँ पर ऊपर में हो गया 5, इसके बटा में कुछ नहीं तो यहाँ पर 1 होगा। 8 से गुना 5 में करें यह होगा 40 और इसके बटा में देखिए एक्स है। अब देखिए इसको हल करने के लिए हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई को करेंगे।
एक्स से गुना पाँच में करें, यह हो जाएगा पाँच एक्स। एक से गुना चालीस में करें तो यह रहेगा चालीस। अब देखिए यहाँ पर एक्स के साथ कोई भी संख्या होता है तो वह होता है गुना में, बराबर के उस पर जाएगा तो यह संख्या हो जाएगा भाग में। यानी देखिए चालीस के बटा में यह आ जाएगा पाँच, पाँच से चालीस को काटे यह कटेगा आठ बार में। यानी देखिए अगर आठ आदमी रहेंगे और पाँच दिन काम करेंगे तो वह देखिए आठ खिलौना को बनाएंगे। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न है, बारह आदमी किसी काम को आठ दिन में करते हैं तो दो आदमी उस काम को कितना दिन में करेंगे। देखिए आपको सबसे पहले यह फार्मूला को लिखना है। यहाँ पर देखिए बारह आदमी है तो मैन के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे बारह को। यहाँ देखिए किसी काम को आठ दिन में करते हैं, देखिए गुना में लिखेंगे आठ को। अब देखिए यहाँ पर कोई भी खिलौना नहीं है। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में फिर से दो आदमी हैं तो देखिए हम लोग बराबर में मैन के जगह पर लिखेंगे दो को। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न है, दो आदमी उस काम को कितना दिन में करेंगे, यानी देखिए दिन को निकालना है। तो देखिए गुना में यहाँ पर हम लोग एक्स या फिर वाई में से कुछ भी मान सकते हैं। यहाँ पर मान लेते हैं एक्स को। अब देखिए इसको हल करने के लिए यहाँ पर देखिए बारह गुना आठ, देखिए एक्स के साथ यह जो दो है यह गुना में बराबर के इस पर आएगा तो यह संख्या हो जाएगा भाग में, यानी इसके बटा में लिखा जाएगा दो को। और यहाँ पर देखिए बराबर में बचेगा एक्स, दो से आठ को काटे यह कटेगा चार बार में। अब देखिए हम लोग बारह से चार में गुना को करेंगे, बारह से गुना चार में करें यह होगा अड़तालीस और इसके बराबर में देखिए एक्स, यानी देखिए एक्स का मान कितना निकल करके आया, वह आ गया अड़तालीस। यानी देखिए अगर दो आदमी रहेंगे तो उस काम को कितना दिन में करेंगे, वह करेंगे अड़तालीस दिन में। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो mdh का फार्मूला पर प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।